गाउं के एक कोने में पुरानी हवेली खड़ी थी, जिसकी दीवारें वकत की मार छेल चुकी थी। लोग कहते थे कि हवेली में कुछ अजीब होता है, लेकिन गाउं का कोई भी इंसान वहां जाने की हिम्मत नहीं करता था। राघव जो शहर से हाल ही में अपने दादा के पास गाव आया था, अपने स्वभाव से बेहद छिग्यासु था। एक दिन उसने दादा से पूछा, दादा वो हवेली इतनी डरावनी क्यों लगती है, क्या आपने कभी वहां कुछ देखा है। दादा ने कंभीरता से वहां जाना मना है, लोग कहते हैं कि वहां अद्रश्य आत्माएं रहती है। राघव को ऐसी कहानियों पर यकीन नहीं था। उसे लगा कि गाव वालों ने ये अफवाहें अपने डर के कारण फैलाई है। एक दिन जब उसका दोस्त अर्जुन उसके साथ आया, तो दोनों ने तै किया कि वे हवेली के अंदर जाकर सच का पता लगाएंगे। शाम का समय था, सूरज ढल चुका था और चिडियों की चहचहाहट भी धीमी पड़ चुकी थी। राघव और अर्जुन ने अपने टॉर्च और एक पुराना नक्षा लिया, जो राघव को उसके दाद अवाज गूज उटती। दोनों ने गेट को धक्का देकर खोला और अंदर कदम रखा, हवेली के अंदर घुप अंधेरा था, चारों और मकडी के जाले और तूटे फरनीचर पड़े थे। अर्जुन ने धीमे स्वर में कहा, राघव मुझे यहाँ अच्छा महसूस नही की हुई थी, जिसमें एक परिवार के सदस्य दिखाई दे रहे थे। अचानक पेंटिंग के चेहरे बतलने लगे। अर्जुन ने डर कर राघव का हाथ पकड़ा। तभी उन्हें एक धीमी हची सुनाई दी। दोनों ने इधर उधर देखा, लेकिन कोई नहीं था। अच कोई नहीं था। तभी राघव ने कहा, हम किसी को नुकसान पहुचाने नहीं आए। हमें सिर्फ ये जानना था कि यहां क्या रहस्य है। आवाज ने कहा, यहां का रहस्य ये है कि यह हवेली एक समय में एक खुशहाल परिवार का घर थी, लेकिन लालच ने सब कुछ सकते हैं। आवाज ने कहा, इस हवेली में एक गुप्त कमरा है, वहां एक पवित्र ग्रंथ रखा हुआ है, उसे मंदर में पहुचा दो ताकि हमारी आत्माएं मुक्त हो सके। राघव और अर्जुन ने हिम्मत जुटाई और गुप्त कमरे की तलाश शुरू की, उन्हें कमरे के फर्ष के नीचे एक दर्वाजा मिला। दर्वाजा खोलते ही, उन्हें एक पुराना ग्रंथ मिला। उन्होंने उसे उठाया और तुरंथ गाव के मंदर की ओर चल पड़े। जैसे ही ग्रंथ मंदर में रखा गया, हवेली की सारी अजीब घटनाएं रुप गई। राघव और अर्जुन ने पीछे मुड़ कर देखा, तो उन्हें हवेली के पास खड़े एक परिवार की छलक दिखाई दी, जो धीरे धीरे गायब हो गया। उस दिन से हवेली फिर कभी डरावनी नहीं लगी। राघव ने सीखा कि हर डर के पीछे एक कहानी होती है, जिस समझने की जरूरत होती है।